आज की जो सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ, ये घटना है उत्तर प्रदेश का। इसी उत्तर प्रदेश में एक जिला आता है बिजनौर, और इसी जिला के अंतर्गत एक गांव आता है मोहदीपुर, और इसी गांव के रहने वाला लक्ष्मी सिंह। लक्ष्मी सिंह के तीन बच्चे होते हैं, एक बेटी और दो बेटा। बड़े बेटा का नाम जामुन सिंह होता है और छोटे बेटे का नाम मनोज सिंह होता है। लक्ष्मी सिंह अपने तीनों बच्चों का विवाह कर चुका है। बड़े बेटे के पत्नी का नाम वंदना होता है और छोटे बेटे मनोज सिंह के पत्नी का नाम सरिता होता है। जामुन सिंह अपनी पत्नी वंदना के साथ हरियाणा में रहता है, जबकि मनोज सिंह अपने पत्नी के साथ उत्तराखंड के केशोपुर में रहता है। बात कर रहा हूँ 11 अगस्त 2014 की। सुबह छः बजे सरिता अपनी जेठानी वंदना को फोन करती है और फोन पर कहती है कि दीदी, मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई। दरअसल कल रात मेरे पति का किसी ने हत्या कर दिया। जैसे ये बात वंदना सुनती है, ये सारी बात अपने पति को बताती है और जैसे ही ये सारी बात उसके पति को मालूम चलता है तो वो तुरंत उत्तराखंड के लिए निकल पड़ते हैं। जामुन सिंह अपनी पत्नी के साथ सरिता के घर पर पहुंचते हैं और देखते हैं कि सरिता घर में अकेली है और उसके दोनों बच्चे रो रहे हैं। जैसे ही इन दोनों की नज़र मनोज की डेड बॉडी पर पड़ता है तो दोनों चीखने चिल्लाने लगते हैं, जोर जोर से रोने लगते हैं। जब इनकी चीखने चिल्लाने की आवाज़ पड़ोसी सुनते हैं तो पड़ोसी भी धीरे धीरे वहां पर जमा होने लगते हैं और इस बीच मनोज का बड़ा भाई जामुन पुलिस को सूचना दे देती है। अब जैसे ही पुलिस को इसकी सूचना मिलती है, पुलिस अपनी टीम के साथ मनोज के घर पर आ जाता है और सबसे पहले मनोज की डेड बॉडी को चेक करता है। डेड बॉडी के शरीर पर जगह-जगह चोट के निशान हैं और उसके गले पर भी किसी चीज से दबाने का निशान है। अब पुलिस सबसे पहले मनोज की पत्नी सरिता से पूछताछ करती है कि मनोज की हत्या कैसे हुई। इस पर सरिता कहती है कि कल हम पति पत्नी इनके गांव रक्षाबंधन पर इनके गांव गए हुए थे। जब गांव से शाम को वापस आए तो किसी छोटी मोटी बात पर हम दोनों के बीच झगड़ा होने लगा और इसी बीच मेरा पति गुस्सा होकर एक सरिये से मेरे सिर पर जोरदार वार कर दिया, जिसके वजह से मैं बेहोश हो गई। और जब मुझे सुबह होश आया तो मैं अपने पति को मृत अवस्था में पाया।
जब ये सारी बात पुलिस सुनते हैं तो सबसे पहले डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और सरिता के ही तहरीर पर धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज करके छानबीन शुरू कर देती है। पुलिस इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं होती है कि कोई व्यक्ति मनोज के घर में घुसकर उसकी हत्या कर दे और उसकी पत्नी सरिता को पता ही न चले। इसी शक के आधार पर पुलिस सरिता के फोन का कॉल डिटेल निकलवाती है, जिससे पुलिस को पता चलता है कि हत्या वाली रात सरिता किसी नंबर पर कई बार बात करती है। अब पुलिस जिस नंबर पर हत्या वाली रात सरिता कई बार बात करती है, उस नंबर का कॉल डिटेल निकलवाती है, जिससे ये पता चलता है कि ये नंबर किसी खेत्रपाल सिंह नाम के व्यक्ति के नाम पर रजिस्टर्ड है। खेत्रपाल सिंह उत्तर प्रदेश के ही मुरादाबाद जिले के अंतर्गत चत्तरपुर गांव का रहने वाला है। अब पुलिस जैसे ही इस नंबर पर फोन करती है तो ये नंबर स्विच ऑफ आता है। अब पुलिस इस सभी बात का पता लगाने के लिए खेत्रपाल सिंह के घर पर दबिश देती है। जब पुलिस खेत्रपाल सिंह के घर पर पहुंचती है तो उसके परिवारजनों से पुलिस को पता चलती है कि खेत्रपाल सिंह दो दिनों से घर पर ही नहीं आया है। जब ये बात पुलिस सुनती है तो पुलिस को इस बात पर पूरा यकीन हो जाता है कि कहीं ना कहीं खेत्रपाल सिंह और सरिता ने ही मिलकर मनोज की हत्या की है। इसी शक के आधार पर एक बार फिर पुलिस सरिता को बुलाकर थाने में पूछताछ करती है और खेत्रपाल के बारे में पूछती है। उस पर वो कहती है कि जिस कंपनी में मैं काम करती हूँ उसी कंपनी में खेत्रपाल सिंह सुपरवाइजर है। एक दिन वो मेरे घर पर आया था, इसी बीच वो मेरे पति से उसकी मुलाकात होती है और दोनों एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं, एक दूसरे से दोनों की दोस्ती हो जाती है। इसी वजह से कभी-कभी मैं उससे बातचीत कर लिया करती थी। अब पुलिस समझती है कि सरिता इतनी आसानी से सच नहीं बताएगी, तो पुलिस सरिता के साथ एक चाल चलती है। पुलिस सरिता को फोन करके बताती है कि हमने खेत्रपाल सिंह को गिरफ्तार कर लिया है और उसने अपना जुर्म कबूल भी कर लिया है और उसी ने बताया है कि तुमने ही अपने पति की हत्या की है।
ये बात सुनते ही सरिता सच उगल देती है और वो कहती है कि नहीं नहीं साहब, खेत्रपाल झूठ बोल रहा है। दरअसल मैंने अपने पति की हत्या नहीं की है, उसी ने ही मेरे पति की हत्या की है। ये सच सुनने के बाद पुलिस इस केस को सॉल्व कर लेती है। लेकिन सरिता जब इस केस की पूरी कहानी बताती है तो पूरी कहानी सुनने के बाद पुलिस भी हैरान हो जाती है। दरअसल इस कहानी की शुरुआत घटना से ठीक छः साल पहले होती है। मनोज सरिता को शादी करके अपने घर लाता है। सरिता के पिता का नाम भोगेंद्र सिंह होता है और उसकी माँ का नाम मालती देवी होता है। सरिता अपने माता पिता का इकलौती संतान होता है। जब मनोज सरिता को शादी करके अपने घर लाता है तो कुछ दिन तो बड़े ही खुशहाल जिंदगी जीता है। इधर सरिता का पिता जिस गांव में रहता है, दरअसल वो गांव काफी बदनाम होता है, क्योंकि इस गांव की ज़्यादातर महिलाएं देह व्यापार का काम करती है। इधर सरिता की शादी करने के बाद कुछ ही महीनों में इसके पिता की मृत्यु हो जाती है। भोगेंद्र सिंह की पत्नी अपनी सभी जमीन जायदाद बेच करके उत्तराखंड के काशीपुर में चली जाती है और वहीं पर एक प्राइवेट कंपनी में काम करने लगती है। लेकिन प्राइवेट कंपनी में वो इतना नहीं कमा पाती है जिससे वो अच्छी तरीके से ज़िंदगी जी सके। अब अपना ज़िंदगी बेहतर तरीके से जीने के लिए वो वहीं पर देह व्यापार का काम शुरू कर देती है। इस काम में उसके साथ वहाँ की बहुत सारी महिलाएं होती है, जिसको वो फ़ोन के ज़रिए हैंडल करती है, चलाती है, जिसके वजह से मालती देवी अच्छा खासा पैसा कमाती है। अब इधर सरिता जब अपनी माँ को इतने अच्छे तरीके से जीवन व्यतीत करते हुए देखती है तो वो भी अपने पति से कहने लगती है कि क्यों ना हम भी उत्तराखंड जाकर वहीं पर अपना घर बना लें और वहीं पर रहने लग जाएं। लेकिन इस पर इसका पति नहीं मानता है, मना कर देता है। लेकिन जब वो बहुत ज़्यादा जिद करती है तो उसका पति भी मान जाता है और अपना कुछ ज़मीन बेचकर उत्तराखंड के केशवपुर में जाकर एक प्लॉट खरीद लेता है और घर बनाकर वहीं रहने लग जाता है। मनोज यहीं काशीपुर में एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करने लग जाता है और उसकी पत्नी भी एक जूता फैक्ट्री में काम करने लग जाती है। इस बीच उसके दो बच्चे भी हो जाते हैं। जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो यहीं पर स्कूल में दाखिला कराकर उनको पढ़ाने भी लगते हैं। इसी बीच जूता फैक्ट्री में ही सरिता की मुलाकात खेत्रपाल से होती है।
जब खेत्रपाल पहली बार सरिता को देखता है तो उसकी खूबसूरती का दीवाना हो जाता है। अब वो उसके करीब जाने के लिए उससे बातें करना शुरू कर देता है। जब इन दोनों की बातचीत धीरे धीरे शुरू होती है तो सरिता भी खेत्रपाल को पसंद करने लगती है। दरअसल खेत्रपाल एक 24 साल का लड़का होता है और वो कुंवारा होता है। जब दोनों का प्यार परवान चढ़ता है तो दोनों के बीच अवैध संबंध भी बनना शुरू हो जाता है। उसके बाद तो सरिता खेत्रपाल को अपने घर पर ही बुलाना शुरू कर देती है। एक दिन मनोज जब अपने घर पर आता है तो अपने घर पर खेत्रपाल को देखता है। इस पर अपनी पत्नी से वो खेत्रपाल के बारे में पूछता है। इस पर उसकी पत्नी अपने पति से एकदम झूठ बोल देती है। कहती है कि ये खेत्र, इनका नाम खेत्रपाल है और ये मेरे ही कंपनी में काम करती है। दरअसल इनको यहाँ पर एक प्लॉट लेना है, वही प्लॉट देखने के लिए यहाँ पर आए हुए थे, इसीलिए मैंने इन्हें अपने घर में बुला लिया है। अब मनोज भी अपनी पत्नी की बात पर विश्वास कर जाता है और इस तरह खेत्रपाल और मनोज के बीच में दोस्ती हो जाती है। जब खेत्रपाल को पता चलता है कि मनोज शराब पीने का आदी है, तो अब जब भी कभी वो सरिता से मिलने के लिए उसके घर पे आता था तो अपने साथ एक शराब का बोतल भी लेके आता था और फिर दोनों बैठकर शराब पीते थे। वो एक प्लान बनाते थे। प्लान के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा शराब वो मनोज को पिलाता था ताकि मनोज जल्दी से नशे में धुत हो जाए। और जैसे ही मनोज नशे में धुत हो जाता था, वो सरिता के पास जाकर अपना समय व्यतीत करता था और उसके बाद चला जाता था। जब ऐसे ही एक दिन खेत्रपाल सरिता के घर पर आया हुआ होता है और मनोज अपने ड्यूटी गया होता है कंपनी, लेकिन किसी काम के वजह से वो जल्दी घर लौट आता है और खेत्रपाल और अपनी पत्नी को आपत्तिजनक स्थिति में देख लेता है। इस पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। डर के मारे खेत्रपाल तो वहाँ से भाग जाता है, लेकिन वो अपनी पत्नी को उस दिन बहुत ज़्यादा पिटाई करता है। वो अपनी पत्नी को सिर्फ पिटाई ही नहीं करता है, बल्कि कंपनी जाना भी बंद करवा देता है और उस पर निगरानी रखना भी शुरू कर देता है। जब सरिता खेत्रपाल से नहीं मिल पाती है तो उसको लगता है कि उसके पति के वजह से वो दोनों नहीं मिल सकते हैं। अब मनोज उन दोनों के बीच का रोड़ा बन गया है। इस पर सरिता खेत्रपाल को फोन करती है और उससे कहती है कि जब तक मेरा पति है तब तक हम दोनों नहीं मिल सकते हैं, इसीलिए तुम एक काम करो, मेरे पति को रास्ते से हटा दो।
जैसे ये बात खेत्रपाल सुनता है, वो भी इसके बातों में आ जाता है और इसके लिए हामी भर देता है। अब 10 अगस्त 2014 को रक्षाबंधन के दिन होता है। इस पर वो अपने पति से कहती है सरिता कि क्यों ना हम आपके गांव चलें और वहीं पर रक्षाबंधन मना कराएं। मनोज भी राजी हो जाता है और दोनों मिलकर अपने गांव जाते हैं और रक्षाबंधन मनाकर शाम को अपने घर वापस आ जाते हैं। और घर पर वापस आकर सरिता खाना बनाने लगती है, लेकिन इसी बीच किसी बात पर दोनों पति पत्नी में झगड़ा हो जाता है। दरअसल ये झगड़ा करना भी किसी षड्यंत्र का हिस्सा होता है। और जैसे ही इसका झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अपने पति से, तो उसका पति गुस्से में घर से बाहर चला जाता है ठेके पर जाकर शराब खरीदने के लिए। इसी बीच सरिता फोन करके खेत्रपाल को अपने घर पर बुला लेता है। अब थोड़ी देर बाद जैसे ही मनोज अपने घर पर आता है तो अपने घर में खेत्रपाल को देखकर उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। जैसे ही मनोज और खेत्रपाल के बीच में झगड़ा शुरू हो जाता है, मनोज की पत्नी सरिता घर के अंदर जाती है और एक सरिया लेकर आती है और खेत्रपाल को दे देती है और अपने पति का दोनों हाथ पकड़ लेती है। इस पर एक जोरदार प्रहार उसके सिर पर खेत्रपाल कर देता है, मनोज के सिर पर, जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाता है और छटपटाने लगता है। उसके बाद फिर से जब वो अपने पति को पकड़ने जाती है, इसी बीच खेत्रपाल फिर से सरिया चला देता है, लेकिन इस बार ये सरिया सरिता के सिर में ही लग जाता है, जिसके वजह से उसके भी सिर से खून बहने लगता है। लेकिन सरिता अपनी चोट का परवाह किए बगैर ही दोनों मिलकर, खेत्रपाल और सरिता दोनों मिलकर मनोज का गर्दन दबाने लगते हैं और इस तरह उसकी हत्या कर देते हैं। हत्या करने के बाद सरिता खेत्रपाल को अपने घर भेज देती है और उसके डेड बॉडी के पास बैठकर सुबह होने का इंतजार करती है। जैसे ही सुबह होता है तो वो अपनी जेठानी वंदना को फोन करके ये कहती है कि कल रात न जाने कौन उसके पति की हत्या कर दिया है। सरिता और खेत्रपाल की कहानी सुनने के बाद पुलिस भी हैरान रह जाती है और सरिता के ही तहरीर पर दोनों पर विभिन्न धाराओं में मुकदमा चलाकर जेल भेज देती है। दोस्तों, मेरा ये कहानी सुनाने का मतलब किसी के भी दिल को ठेस पहुंचाना नहीं है, बल्कि समाज को अपराध के प्रति जागरूक करना है। इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कल एक दूसरी कहानी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।